Hello everyone, welcome to Parcham classes. मेरा नाम जय शर्मा है और आज हम डिस्कस करेंगे key features of union budget 2024 और 25। अब एक एस्पिरेंट के माइंड में हमेशा से एक सवाल आता है कि हमें official document like union budget हो गया या economic survey हो गया, वो क्यों पढ़ना चाहिए? क्योंकि एट द एंड आप जिस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो उसके बाद में जब आप क्लियर करोगे so you will work with the government, या हम कह सकते हैं you will work for the government. तो उसके लिए सरकार चाहती है कि आप गवर्नमेंट की फंक्शनिंग समझो, और ये फंक्शनिंग आप बेटर वे में कब समझ सकते हो, जब आप गवर्नमेंट का economic survey में देखोगे कि पिछले साल कितना इनकम हुआ है और कितना एक्सपेंडिचर हुआ है, और budget में आप ये देखोगे कि आने वाले साल में कितना इनकम का एस्टिमेट निकाला जा रहा है और कितना एक्सपेंडिचर का एस्टिमेट निकाला जा रहा है, राइट। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं by understanding the meaning of budget. जैसे budget हमारे घर में भी बनता है, budget का मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होता है ये बताना कि हमारा इनकम कितना होने वाला है एक साल में और हमारा एक्सपेंडिचर कितना होने वाला है एक साल में। सरकार ये एस्टिमेट बताती है लोगों को, क्योंकि ये लोकतंत्र की सरकार है, तो ये सरकार एस्टिमेट बताती है कि हम एक साल में, यानी कि आने वाला जो फाइनेंशियल ईयर है उसके अंदर हम इतना इनकम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और इतना एक्सपेंडिचर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब फाइनेंशियल ईयर हमें पता है कि ये स्टार्ट होता है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से और ये ख़त्म होता है थर्टी फर्स्ट मार्च से। तो ये जो ड्यूरेशन होता है हमारा, this is the financial year. तो यानी कि ये जो budget आया है वो ये बता रहा है कि 2024 अप्रैल से 2025 मार्च तक में हमारा कितना इनकम रहेगा और हमारा कितना एक्सपेंडिचर रहेगा, राइट। तो अब हम ये वीडियो में क्या चीज़ें समझेंगे, हम एक क्रोनोलॉजी में जाएंगे जिसके अंदर सबसे पहले चीज़ हम देखेंगे ये budget का एक ओवरव्यू। ओवरव्यू में जैसे हमने देखा कि हम एक डेफिनेशन देख रहे हैं, हम ये देखेंगे कि इसके क्या, क्या टाइप के Constitutional प्रोविजंस है, हमारा budget का प्रोसेस क्या है और उसके रिगार्डिंग क्या budget को किस तरीके से डिवाइड किया जाता है, राइट। फिर सेकंड चीज जो हम देखेंगे that is the road map of budget. अब रोड मैप क्या होता है कि जब आप कोई भी टारगेट बनाते हो, जैसे आपने बनाया है कि मेरा इतना इनकम होने वाला है और इतना एक्सपेंडिचर होने वाला है, तो आपका एक रोड मैप क्या है कि आपने एक एस्टिमेट निकाला है कि आप ये रोड मैप अगर फॉलो करते हो तो आपका ये अमाउंट ऑफ इनकम रहेगा और आपका ये अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर रहेगा। थर्ड चीज जो है वो है ये budget की थीम। अब सरकार ने इस बार थीम पे काफी ज्यादा एम्फेसाइज किया है, वो थीम को भी सरकार ने बहुत ही डीप वे में समझाया हुआ है, हम उसको बहुत अच्छे से समझेंगे।
फोर्थ चीज होगी कि जो भी आपका इनकम और एक्सपेंडिचर है उसका पिछले तीन चार साल का ट्रेंड क्या चल रहा है, यानी कि आपने क्या टाइप की इनकम पिछले चार साल में एस्टिमेट करी है, यानी कि आपका एक्चुअल कितना इनकम रहा है और आपका एक्चुअल कितना एक्सपेंडिचर रहा है, तो उसका हम ट्रेंड देखेंगे कि कहाँ पे हमारी इनकम बढ़ रही है या कहाँ पे हमारी कम हो रही है। सिमिलरली एक्सपेंडिचर कहाँ बढ़ रहा है और कहाँ पे कम हो रहा है। फिफ्थ चीज जो देखेंगे that is the deficit financing. अब डेफिसिट का मतलब क्या होता है कि जब आपका एक्सपेंडिचर ज्यादा होता है इनकम से। अब सरकार ने budget में क्या बताता है कि मेरा इनकम इतना है और मेरा एक्सपेंडिचर इतना है, तो there are chances कि एक्सपेंडिचर बढ़ जाता है एज कंपेयर टू इनकम, तो वो डेफिसिट हो जाता है। तो वो फाइनेंसिंग क्या होता है, सरकार वो डेफिसिट में एक्सपेंडिचर ज्यादा करने के लिए सोर्स क्या रखती है और सरकार का खर्चा कहाँ पे ज्यादा होता है और किस तरीके से पैसा आता है। सिक्स चीज जो देखेंगे वो है ग्लोबल कंटेक्स्ट। अब ग्लोबल कंटेक्स्ट में हम क्या चीज समझेंगे कि जब भी, भी सरकार इस तरीके से budget बनाती है तो उसके अंदर वो सिर्फ डोमेस्टिक फैक्टर्स भी नहीं, इंटरनेशनल फैक्टर्स भी कंसिडर करती है। जैसे कोई भी जियोपॉलिटिकल क्राइसिस हो गया, let's say Russia Ukraine crisis हुआ, तो उससे indian economy के डोमेस्टिक पे क्या इंपैक्ट होगा और सरकार को उससे क्या मेजर्स लेने चाहिए। फिर आ जाता है last is the budget priorities, कि आपकी budget की प्रायोरिटीज क्या रखी है सरकार ने। सरकार ने इस बार budget में टोटल नाइन प्रायोरिटीज रखी है। हम एक एक करके सब काफी डिटेल में अच्छे से समझेंगे। सो let's start करते हैं कि budget के Constitutional प्रोविजन समझ लेते हैं। तो पहला क्या है कि अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 266 के बारे में budget में अच्छे से मेंशन किया है, जिसके अंदर ये बताया है कि जब मैं सरकार को टैक्स देता हूं, यानी कि वो क्या है, वो सरकार की इनकम है। अब वो टैक्स दिया हुआ पैसा सरकार का एक फंड में जाता है, so that fund is known as consolidated fund of India. अब सरकार क्या करती है कि ये फंड में जो पैसा आया है वो पैसा वो यूज करेगी फॉर मेकिंग एक्सपेंडिचर। अब ये एक्सपेंडिचर करने के लिए ये फंड से उसको पैसा निकालना पड़ेगा, लेकिन वो डायरेक्टली ये पैसा निकाल नहीं सकता है। सरकार ये पैसा कब निकाल सकता है, जब वहां पे पार्लियामेंट उसको अप्रूव करता है। तो इसलिए आप देखोगे कि जब फाइनेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट में अपना एक budget का स्पीच देता है, तो फिर उसके बाद में वो अपने budget का एक स्टेटमेंट सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास शेयर किया जाता है, एंड then उस पर वोटिंग होती है कि क्या ये सैंक्शन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, राइट। तो कहने का मतलब ये है कि आर्टिकल 266 में ये चीज कही गई है कि अगर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से पैसा निकालना है सरकार को, तो वहां से पार्लियामेंट का अप्रूवल लेना अनिवार्य है, यानी कि ये कंपलसरी है।
सेकेंड चीज जो इंटरेस्टिंग बात है कि जो टर्म है budget, ये हमारे संविधान में कहीं पे भी मेंशन नहीं किया गया है। तो संविधान में क्या मेंशन किया है? संविधान में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट मेंशन किया है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में budget as a term mention नहीं किया है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट मेंशन किया गया है, राइट। अब इसके अलावा कुछ और आर्टिकल्स है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर budget के आर्टिकल्स देखते हैं तो वो 112 से 117 तक में आते हैं, राइट। अब अगर हम 112 देखते हैं यानी कि 112 देखते हैं तो इसके अंदर ये बताता है कि president shall cause to lay an annual financial statement before the parliament, यानी कि आर्टिकल 112 और 113 में सेम टाइप की चीज बोली गई है कि आपको जब भी भी ग्रांट लेना है, यानी कि आपको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ में से पैसा उठाना है, तो आपको पहले प्रेसिडेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा, जिसके अंदर आप ये बोलोगे एज अ फाइनेंस मिनिस्टर या एज अ गवर्नमेंट कि हमें इतने अमाउंट ऑफ मनी की जरूरत है फॉर दिस पर्टिकुलर पर्पस, तो आपके अप्रूवल से हम ये एक रिजोल्यूशन रखते हैं पार्लियामेंट में, जिसपे फिर पार्लियामेंट वोट करेगा। तो कहने का मतलब ऐसा है कि यहाँ पे प्रेसिडेंट पहले अप्रूव करता है कि आप इस तरीके का स्टेटमेंट पार्लियामेंट में रख सकते हो एंड उसके अकॉर्डिंगली आपको ग्रांट मिलेगी। फिर आ जाता है आर्टिकल 114, जिसके अंदर ये चीज बताई गई है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से आप without the authority of the parliament, यानी कि लोकसभा की अथॉरिटी के बिना आप वहां से पैसा नहीं निकाल सकते, यानी कि आप वहां से विड्रॉ नहीं कर सकते, right. So this was mentioned in article 114। So these are the three major article. इसके अलावा और भी कई सारे आर्टिकल्स है, बट ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चार एक है आर्टिकल 266, फिर आ गया आर्टिकल 112, 13 एंड 14, राइट। तो एज अ होमवर्क आप ये देखना 15, 16 और 17 के आर्टिकल्स आप प्लीज उसको रिफर करना, ओके। फिर आ जाता है Union Budget का प्रोसेस क्या है। तो प्रोसेस में सबसे पहले क्या होती है कि एक हलवा सेरेमनी होती है जो फाइनेंस मिनिस्टर कंडक्ट करता है 5 दिन पहले, कि जिस दिन budget को प्रेजेंट किया जाना है उसके 5 दिन पहले एक हलवा सेरेमनी होती है जो एक रिचुअल होता है। फिर जब हलवा सेरेमनी हो जाती है तो ये budget को प्रिंट किया जाता है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब वहां पे प्रिंट होगा तब जो भी ऑफिशियल ये budget के preparation में इन्वॉल्व थे या वो प्रिंटिंग, प्रिंटिंग में इन्वॉल्व है, वो एक लॉक इन पीरियड में आ जाते हैं, यानी कि वो एक पर्टिकुलर प्रीमाइसेस में लॉक कर दिए जाते हैं जिसमें वो प्रीमाइसेस से बाहर नहीं जा सकते, फर्स्ट थिंग। और सेकंड थिंग है कि वो कोई भी बाहर वाले से किसी भी टाइप का संपर्क या कांटेक्ट नहीं रख सकते, यानी कि budget को as a secrecy of act माना गया है। This is act of secrecy कि ये हम इसके preparation हम लोगों को रिवील नहीं कर सकते, uh, before, uh, uh, presenting the budget in the parliament. Okay, फिर थर्ड आ जाता है प्रोसेस कि जब फाइनेंस मिनिस्टर ने हलवा सेरेमनी हो गई, लॉक इन पीरियड हो जाता है, तो फाइनेंस मिनिस्टर प्रेसिडेंट से एक अप्रूवल लेता है। अब अप्रूवल में ये लेता है कि जैसे हमने कहा आर्टिकल 113 में क्या था, सेम चीज थी कि आपको जब पैसे निकालने हैं, डिमांड फॉर ग्रांट करना है आपको, तो आपको पहले प्रेसिडेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा कि हम ये पार्लियामेंट में एक डिमांड रखने वाले हैं। तो जब प्रेसिडेंट इसको अप्रूव करेगा तो ही आप पार्लियामेंट में अपनी डिमांड रख पाओगे। नाउ फोर्थ आ जाता है कि जब कैबिनेट मीटिंग होती है, यानी कि जो budget होता है वो 11 बजे आता है और उसके एक घंटे पहले 10 बजे कैबिनेट के साथ एक मीटिंग होती है जहां पे एक फाइनल अप्रूवल लिया जाता है कि हाँ हम ये टाइप का एक budget रखने वाले हैं पार्लियामेंट में। फिर लास्ट होता है that is the finance minister speech, यानी कि वो जब लोकसभा में अपनी स्पीच डिलीवर करता है जिसके अंदर वो गवर्नमेंट के फाइनेंशियल प्लान बताता है, यानी कि budget बताता है कि हमारा क्या इनकम रहने वाला है या क्या एक्सपेंडिचर रहने वाला है। तो फिर बाद में ये जब वंस ये budget की स्पीच हो गई, सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को एक प्रिंट हुआ हुआ पूरा budget मिल गया, देन वो budget पे डिपार्टमेंटल की कमेटी सेटअप होती है जिसको पार्लियामेंट्री कमेटी कहते हैं। ये कमेटी क्या होती है कि मान लीजिए सरकार ने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के लिए कुछ पैसा एलोकेट किया है कि ये budget में उनको 11,000 करोड़ या जितने पैसे दिए जाएंगे। अब वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का एक डिपार्टमेंट होगा। ये डिपार्टमेंट क्या करेगा, ये चेक करेगा कि जितना सरकार हमें budget में एलोकेट कर रही है क्या वो हमारे लिए सफिशिएंट है या वो कम है या ज्यादा है। फिर ये जब सारे डिपार्टमेंट्स, हर मिनिस्ट्री के डिपार्टमेंट्स अपनी अपनी स्टडी कर लेते हैं, फिर वो जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि लोकसभा में वोटिंग पे, और जब वो वोट हो जाता है तब वो फिर budget अप्रूव हो जाता है एंड then वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से पैसा निकाल सकता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ओके, तो ये है budget का प्रोसेस। अब budget बनाता कौन है? ये budget बनता है बाय द budget division. ये डिवीजन है specially department of economic affairs में, जो है फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर। ये एक नोडल मिनिस्ट्री है, यानी कि ये एक नोडल बॉडी है, दैट इज budget डिवीजन, जिसका मेजर काम क्या है कि budget को प्रिपेयर करना है। इसके अलावा कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स ये भी है कि फाइनेंस मिनिस्टर जो nirmala sitharaman है, इनकी सबसे बड़ी budget स्पीच रही थी 2020 में, जहां पे उन्होंने 2 आवर्स 42 मिनट्स की एक स्पीच दी थी। इससे पहले मनमोहन सिंह की सबसे बड़ी स्पीच हुआ करती थी। और ये budget स्पीच के बाद या budget presentation के बाद nirmala sitharaman ने सिक्स्थ budget प्रेजेंट किया है, राइट। और ऐसा माना जा रहा है कि ये सरकार का या मोदी सरकार का थर्ड टर्म का पहला budget है, तो और भी कई सारे budget आएंगे, तो ये सबसे ज्यादा budget रिप्रेजेंटेटिव हो जाएगी, दैट मींस ऑलमोस्ट 10 प्लस। इससे पहले जो 10 budget प्रेजेंट किए हैं वो है बाय मोरारजी देसाई के द्वारा। Okay, so these are the few interesting fact.
अब इसके बाद जो चीज है that is budget को दो में डिवाइड किया जाता है, दो टाइप के budget बनता है। पहला आ जाता है Revenue Budget और दूसरा आ जाता है Capital Budget। अब Revenue Budget में क्या होता है, this is for the short term purpose के लिए, और Capital Budget होता है for the long term purpose के लिए। ओके, अब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में डिफरेंस ये हो जाता है कि जो Revenue Budget है वो शॉर्ट टर्म income और एक्सपेंडिचर देखता है, और जो Capital Budget है वो लॉन्ग टर्म income और एक्सपेंडिचर देखता है, राइट। अगर इसकी हम डेफिनेशन पढ़ते हैं तो जो Revenue Budget है वो करंट income देखता है कि जो करंट income और एक्सपेंडिचर है, यानी कि एट प्रेजेंट जो चल रहा है, वेरेस Capital Budget में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट और फाइनेंशियल लायबिलिटीज पे फोकस की जाती है, राइट। अब इसको दो में सब डिवाइड किया जाता है, पहला है Revenue रिसीप्ट और दूसरा है Revenue एक्सपेंडिचर। सेम है कैपिटल रिसीप्ट और कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब अगर इसको हम थोड़ा और अच्छे से समझते हैं कि Revenue रिसीप्ट क्या होता है, तो ये वो है जो करंट income पे फोकस कर रहा है, यानी कि अभी कितना पैसा आ रहा है सरकार के पास। तो सरकार के पास पैसा कहां से आता है? मेजरली टैक्सेस से आता है, फीस से आता है, या कोई और टाइप के रिसोर्सेज होते हैं जो एट प्रेजेंट उसके रेगुलर बेस पे आ रहे हैं। लेकिन इसके अंदर ऐसी कोई भी चीज क्रिएट, अ, वो नहीं इंक्लूड होती जो लायबिलिटी क्रिएट करती है या वो एसेट को रिड्यूस करती है। अब इसका मतलब क्या है कि लायबिलिटी, अब आपको पता है कि बैलेंस शीट में दो सेक्शन होता है, एक होता है एसेट जो हमें पैसा लाके देगा और एक होता है लायबिलिटी जिसे हमें पैसा देना होता है। अब आप एक एग्जांपल कीजिए कि मेरा एक ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है, वो ट्रांसपोर्ट में मैं जब एक ट्रक खरीदता हूं तो वो जो ट्रक खरीदा है मेरा, वो मेरा एक एसेट है, यानी कि वो मेरे को और ज्यादा पैसा लाके देगा। तो एट प्रेजेंट मेरा एक ट्रक है, फिर मैंने दो ट्रक लिए, फिर मैंने तीन ट्रक लिए, तो ये सब क्या है, ये मेरे एसेट है। बट ये एसेट शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए नहीं लिए। मैं कोई भी अगर ट्रक लूंगा तो मैं कम से कम उसको पांच से सात या दस साल तक यूज करूंगा, तो ये क्या है, ये मेरा लॉन्ग टर्म पर्पस है। तो जब मैं कोई भी टाइप का एसेट खरीदता हूं तो वो मेरा कैपिटल में आ जाएगा, वो मेरा Capital Budget में आ जाएगा। सिमिलरली जब अगर मैं कोई भी एसेट बेच देता हूं, जो मैंने ट्रक लिया था वो मेरा लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए था, तो जब मैंने बेचा तो मेरे को बेच के income आई, तो वो income किस में आ जाएगी, वो कैपिटल रिसिप्ट में आ जाएगी। वेरेज Revenue रिसिप्ट में वही income रहेगी जो एट करंट चल रही है, यानी कि टैक्सेस हो गया, फीस हो गई, या कोई और टाइप के रिसोर्सेज हो गए। वेरेज कैपिटल रिसिप्ट में मैंने ये देखा था कि या तो मैं income फ्रॉम बोरोइंग हो रही है, यानी कि मैंने कहीं से पैसा उधार लिया है वहां से आ रहा है, या मेरा कोई लोन की रिकवरी हुई है, या फिर मैंने कोई भी टाइप का एसेट बेच दिया, यानी कि मैंने मेरा ट्रक जब बेच दिया है तो वो मेरी कैपिटल income हो गई, और या फिर मैंने कहीं से लोन लिया है यानी कि उधार लिया है, तो वो क्या है, वो मेरी लायबिलिटी है।
यानी कि यहाँ पे लायबिलिटी क्रिएट हो रही है या एसेट रिड्यूस हो रहा है। तो यही चीज Revenue रिसीप्ट में बोली है कि कौन सी चीज नहीं आती है, क्रिएशन ऑफ लायबिलिटी और रिडक्शन ऑफ एसेट। क्यों? क्योंकि ये कैपिटल रिसीट में आता है। क्रिएशन ऑफ लायबिलिटी यानी क्या हो गया कि मैंने कहीं से पैसा उधार लिया है। रिडक्शन ऑफ एसेट क्या आ जाएगा, मैंने मेरा ट्रक बेच दिया है। सो ये डिफरेंस है शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। अब इसके अगर हम इनकम की बात करते हैं तो इनकम में बेसिक सिनेरियो क्या आ जाएगा, Revenue, सॉरी Revenue एक्सपेंडिचर में क्या आ जाएगा, जो डे टू डे एक्सपेंसेस होते हैं, लाइक सैलरी एक्सपेंसेस हो गया, सब्सिडरी एक्सपेंसेस हो गया, पेंशन हो गया या इंटरेस्ट पेमेंट हो गया, तो ये सारे Revenue एक्सपेंडिचर में आ जाएगा। वेरेस कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होगा कि मैंने कोई भी टाइप का एसेट क्रिएट किया है, यानी कि मैंने कोई भी टाइप का ट्रक खरीदा है। रिसिप्ट में क्या था कि मैंने वो ट्रक बेच दिया, और एक्सपेंडिचर में क्या है, मैंने वो ट्रक खरीदा, यानी कि मेरे लिए एक एसेट है। एसेट का मतलब क्या है कि वो मेरे को पैसा ला के देगा। तो ये दोनों का मेजर डिफरेंस है revenue as well as capital budget का। इसके अलावा budget में तीन टाइप के data आते हैं। पहला तो आ जाता है Budget एस्टिमेट, यानी कि जो अभी आया है फॉर फाइनेंशियल ईयर के लिए आया है ये 2024 और 2025 के बीच का, ठीक है, जिसके अंदर ये बताया है कि आने वाले एक फाइनेंशियल ईयर में मैं कितना इनकम एक्सपेक्ट कर रहा हूं यार कितना एक्सपेंडिचर एक्सपेक्ट कर रहा हूं। फिर उसके बाद एक एस्टिमेट आता है, that is the revised estimate. अब रिवाइज्ड एस्टिमेट को मिड ईयर रिव्यू भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये कौन से फाइनेंशियल ईयर का है, जो फाइनेंशियल ईयर चला गया है, यानी कि यहां पे आ जाएगा फाइनेंशियल ईयर 2023 और 2024। अब एक एस्पिरेंट के माइंड में ये आता है कि 2023 और 24 तो फाइनेंशियल ईयर खत्म हो चुका है, तो उसका हम मिड ईयर रिव्यू क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पे हमारे पास Actual data नहीं आ पाता, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है, बहुत ज्यादा पैसा घूमता है सरकार का और लोगों का, तो उसका Actual data लाने में थोड़ा टाइम लगता है, राइट। तो इसलिए इसको हम रिवाइज्ड एस्टिमेट कहते हैं, इसको Budget एस्टिमेट कहते हैं, और जो Actual एस्टिमेट है वो जो साल कंप्लीट हो चुका है, यानी कि यहां पे कौन सा फाइनेंशियल ईयर आ जाएगा, 2022 और 2023 का, राइट। सो अगेन रिपीट करता हूं, Budget एस्टिमेट वो होता है जो आने वाले साल का फाइनेंशियल ईयर है, रिवाइज एस्टिमेट वो है जो इससे पहले वाले साल का रिवाइज एस्टिमेट है जिसका हमारे पास अभी तक Actual data नहीं आ गया है, और Actual data क्या है जो इससे दो साल पहले का फाइनेंशियल एस्टिमेट रहता है। So that is the actual estimate. तो ये तीन टाइप के data होंगे। आप जब हम आगे अब जब बाकी के स्लाइड्स में जाएंगे तो ये तीन टाइप के data लिखा होगा, एक होगा Budget एस्टिमेट, एक होगा रिवाइज्ड एस्टिमेट और एक होगा Actual एस्टिमेट। तो ये तीन तरीके से data फ्लो होता है, राइट। तो अब हम इसके Roadmap की बात करते हैं। अब Roadmap में जो मेजर चीज रखी गई है दैट इज दी विकसित भारत। अब विकसित भारत यानी कि डेवलप कंट्री, यानी कि डेवलप इंडिया डेवलप हो गया। अब इसका बेस कहां से लिया गया है कि 2022 में एक डॉक्यूमेंट आया था, जो economic advisory council to prime minister ने सबमिट किया था कि प्राइम मिनिस्टर की एक इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल थी, उसने ये सबमिट किया था। उसके अंदर ये बताया कि वो डॉक्यूमेंट का नाम था India at the rate hundred. अब हंड्रेड क्यों रखा गया है? क्योंकि बोला कि दो हज़ार सैंतालीस तक जब इंडिया को अपने इंडिपेंडेंट को सेलिब्रेट करने में सौ साल हो जाएंगे तब इंडिया एक डेवलप कंट्री बन जाएगा, यानी कि वो विकसित भारत बन जाएगा, यानी कि वो डेवलप इंडिया बन जाएगा। तो इसका बेस लिया है इस बार के budget में। अब इसमें यह बताया गया कि विकसित भारत बनने के लिए हमें क्या टाइप की चीजों की जरूरत रहेगी। तो सरकार ने यहाँ पे चार चीजों पे मेजर फोकस किया है, राइट। पहला है फार्मर, किसान, दूसरा है गरीब यानी कि पुअर, तीसरा है महिला यानी कि वुमेन, और चौथा है युवा यानी कि यूथ पे फोकस किया है, राइट। अब इसको हम बेसिक तरीके से समझते हैं। आपने स्कूल टाइम में ये पिरामिड समझा होगा। अब पिरामिड में तीन टाइप के इकोनॉमिक एम्प्लॉय रहते हैं। पहला आ जाता है सीईओ क्लास, दूसरा आ जाता है मैनेजेरियल क्लास, और तीसरा आ जाता है वर्कर क्लास। अब इसके अंदर एक चीज ऑब्जर्व करने की बात है कि जो वर्कर क्लास का बेस है वो काफी ज्यादा ब्रॉड है as compare to the other two classes. तो ये क्या चीज समझा रहा है कि वर्कर क्लास की पॉपुलेशन काफी ज्यादा है as compare to other two classes. और इंडिया की अगर बात करते हैं कि 140 करोड़ की पॉपुलेशन में से ऑलमोस्ट 60% जो पॉपुलेशन है वो वर्कर क्लास है, राइट। और ये 60% पॉपुलेशन में किसान भी आ जाता है और गरीब भी आ जाता है, यानी कि ये दोनों सेक्शन इसका पार्ट बन जाते हैं। और अगर हम महिला की बात करें, अगर हम वुमेन की बात करें, तो वुमेन कितनी है इंडिया में कि ये 140 करोड़ के पॉपुलेशन में से ऑलमोस्ट यानी कि अप टू 50% जो पॉपुलेशन है वो महिला है। यानी कि सरकार जब भी, भी बोल रही है ना वुमेन एम्पावरमेंट करना है, वो क्यों करना है? क्योंकि इंडिया में जितनी भी पॉपुलेशन है उसमें से 50% पॉपुलेशन अगर एम्पावर नहीं होगी तो हम विकसित भारत नहीं बन पाएंगे। विकसित भारत बनने के लिए हमें हर एक जेंडर को काम करना पड़ेगा जीडीपी ग्रोथ के लिए, तब जाके हम विकसित भारत बन पाएंगे। तो इसलिए वुमेन एम्पावरमेंट को नेसेसिटी रखा गया है। वेयर अगर हम यूथ की बात करते हैं तो इंडिया में 140 करोड़ की जनता में से ऑलमोस्ट जो 65% पॉपुलेशन है वो बिलो 35 इयर्स की है।
यानी कि वो 35 साल से कम की जनता है जो यूथ इकोनॉमी है। तो इसलिए इंडिया को यूथ इकोनॉमी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अगर मैं 35 साल का हूं तो ऑब्वियसली मैं रिटायर तो होऊंगा नहीं, मैं रिटायर कब होऊंगा? मैं 50 या 60 पे रिटायर होऊंगा। और 30 से 40 साल का एक वो ड्यूरेशन होता है जहां पे एक आदमी या एक औरत अपने करियर पे काफी ज्यादा ध्यान देते हैं और यहाँ पे वो अपना जीडीपी कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये चार मेजर चीजें इंडिया के पास। पहला है कि किसान है, गरीब है, राइट, इनकी पॉपुलेशन काफी ज्यादा है तो इनका फायदा उठाना है। दूसरा है कि जो महिला है, महिला इंडिया में ऑलमोस्ट 50% पॉपुलेशन है, तो जब तक ये एम्पावर्ड नहीं होगी तब तक हम विकसित भारत नहीं बन पाएंगे। तीसरा है कि हमारे पास युवा बहुत है, बहुत सारे यूथ हैं हमारे पास जो काम कर सकते हैं, लेकिन उनके पास रोजगार नहीं है, तो उनको रोजगार दोगे तो हम विकसित भारत बन पाएंगे। तो इसलिए ये Roadmap में ये चार कास्ट पे काफी ज्यादा फोकस रखा गया है। इसके अलावा जो budget है उसकी थीम भी इस बार काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। हालांकि यहाँ पे तो खाली चार चीजें बताई गई है, एम्प्लॉयमेंट करना है, स्किलिंग करनी है, एमएसएमई को डेवलप करना है और मिडिल क्लास पे फोकस करना है। वेरे सरकार ने जो एक्चुअल थीम बताई वो बताया कि हम एम्प्लॉयमेंट पे फोकस करेंगे, ठीक है। अब एम्प्लॉयमेंट को उन्होंने काफी अच्छे से डिफाइन किया है, जिसके अंदर ई का मतलब कहा है कि हमें एम्प्लॉयमेंट और एजुकेशन बढ़ाना है। एम का मतलब कहा है कि जो एमएसएमई है, एमएसएमई क्या हो जाते हैं, micro small and medium enterprise. अब इनको क्यों बढ़ावा देना है? क्योंकि एमएसएमई मशीनरी हायर नहीं करते हैं, बट ये लेबर हायर करते हैं। तो जितनी ज्यादा एमएसएमई बनेगी उतने ज्यादा लेबरों को रोजगार मिलेगा। थर्ड आ जाता है प्रोडक्टिविटी, कि प्रोडक्टिविटी इन द सेंस क्या होता है कि इंडिया में कई सारे ऐसे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है या इनफैक्ट एग्रीकल्चर सेक्टर है जहां पे प्रोडक्टिविटी का इशू है कि इतना ज्यादा प्रोडक्शन में प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही। प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या है कि आप अपना प्रोडक्शन कैपेसिटी को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करो। कि एक फार्म लैंड है यानी कि एक एग्रीकल्चर का लैंड है जिसके अंदर जब तीन लोग काम कर रहे हैं तो हंड्रेड टन ऑफ गेहूं बन रहा है। अब पांच लोग काम करेंगे तो वो ऑब्वियसली बढ़ना चाहिए, बट इंडिया में क्या है कि वो पांच लोग में भी हंड्रेड टन का ही बन रहा है। तो यहाँ पे क्या इशू हो रहा है, ये प्रोडक्टिविटी का इशू हो रहा है। तो सरकार ने कहा कि हमें प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, राइट। फिर बोला कि हमें लैंड्स को लेकर रिफॉर्म्स करने हैं, हमें जो यूथ है उनको अपॉर्चुनिटीज देनी है, हमें यूथ को एम्प्लॉयमेंट देना है, जो मिडिल क्लास है उनका परचेजिंग पावर बढ़ाना है, हमें एनर्जी में सिक्योरिटी लानी है। एनर्जी में सिक्योरिटी यानी कि हम अभी क्या है कि एनर्जी में इंपोर्ट काफी ज्यादा करते हैं, राइट। तो वो इंपोर्ट हमें एनर्जी में कम करना है और हमें एनर्जी में आत्मनिर्भर बनना है कि जो भी रिन्यूएबल एनर्जी बन रही है या नॉन रिन्यूएबल एनर्जी बन रही है तो उसमें हमें आत्मनिर्भर रहने की जरूरत है। फिर बोला गया है कि जो न्यू जनरेशन रिफॉर्म्स है उस पर फोकस करना, यानी कि जो डिजिटाइजेशन है यानी कि जो हमें डिजिटल बनना है उस पर ज़्यादा फोकस करना है। फिर आ जाता है टेक्नोलॉजी, कि हमें टेक्नोलॉजी का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करना है, कि जो भी नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसका यूज़ करना है। तो ये budget की थीम रखी गई है कि एक साल में हम ये सारी चीज़ों पे फोकस करेंगे, राइट। तो जब हमने budget का मतलब समझ लिया, budget के कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन समझ लिए, हमने Revenue Budget समझ लिया, Capital Budget समझ लिया, हमने, अ, उसका Roadmap समझ लिया, इनफैक्ट थीम भी समझ ली, राइट। तो अब आ जाता है कि हमें उसका ट्रेंड समझना है। जो हम बोल रहे थे ना कि पिछले तीन या चार साल में हमारा क्या ट्रेंड रहा है, कितना पैसा आ रहा है और कितना पैसा जा रहा है, उस पर फोकस करना है, राइट। तो यहाँ पे देखा जा रहा है कि रिसीट की बात करी गई है, यानी कि एक साइड इनकम रखा गया है और एक साइड एक्सपेंडिचर रखा गया है, तो Revenue और कैपिटल की बात करी गई है। तो यहाँ पे हमें एक्चुअल फिगर पे इतना ज्यादा ध्यान नहीं देना है, बट हमें इसका ट्रेंड समझना है। ट्रेंड में क्या समझना है कि पहले ये तेईस लाख करोड़ Revenue रिसीट हुआ करता था, अब ये बढ़ के इकतीस लाख करोड़ हो गया, यानी कि हमारा Revenue income यानी कि रिसीट जो है वो बढ़ गया। लेकिन जो कैपिटल रिसीट है, जो पहले अठारह लाख करोड़ था, वो सोलह लाख करोड़ हो गया। अब कैपिटल रिसीट क्या था, अगर हम वापस रिकॉल करते हैं तो कैपिटल रिसीट में क्या था कि मेरी इनकम कहां से हो रही है, बोरोइंग से हो रही है, या फिर मैं मेरे एसेट्स को बेच रहा हूं, तो मेरी कैपिटल रिसीट बढ़ती, यानी कि मैं लोगों से ज्यादा पैसा ले रहा हूं और जो मेरा एसेट है मैं ज्यादा से ज्यादा बेच रहा हूं, तो मेरा कैपिटल रिसीट बढ़ रहा है, तो ये कम हुआ है, राइट। वेयर एज जो हमारा Revenue था, Revenue एक्सपेंडिचर जो है वो थर्टी फोर लाख से थर्टी सेवन लाख करोड़ हो गया, यानी कि ये बढ़ गया है। और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है ये भी बढ़ गया है। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या था, the creation of assets, कि कोई भी टाइप का अगर मैं एसेट बना रहा हूं, यानी कि मैं जितनी ज्यादा ट्रक खरीदूंगा मेरे ट्रांसपोर्ट के बिजनेस के लिए, उतना ज्यादा मेरा इनकम बढ़ेगा, राइट। तो ये चीज है। तो यहां से हमने ट्रेंड समझा। तो इसका अगर हम देखते हैं कि Revenue रिसीप्ट बढ़ा, कैपिटल रिसिप्ट डिक्रीज हुआ, Revenue एक्सपेंडिचर बढ़ा एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर भी बढ़ा। फिर अगर हम ट्रेंड देखते हैं टैक्स रिसीप्ट्स में, राइट, तो इसके अंदर देखते हैं कि जो ग्रॉस यानी कि जो टोटल टैक्स रिसिप्ट है, दो तरीके से टैक्स का पैसा आता है हमारे पास, एक है डायरेक्ट टैक्स और दूसरा है इनडायरेक्ट टैक्स। अब अगर डायरेक्ट टैक्स देखते हैं तो वो बढ़ रहा है, राइट, इनडायरेक्ट टैक्स हमारा थोड़ा सा कम हुआ है, और अगर हम इन दोनों का टोटल देखते हैं तो टोटल भी बढ़ रहा है। अब यहां पे एक कॉन्सेप्ट आ जाता है, that is tax to GDP ratio. Okay, अब टैक्स टू जीडीपी रेशियो का मतलब क्या है कि हम कई बार ये न्यूज में पढ़ते हैं तो इसको हम इस तरीके से समझते हैं कि इंडिया एक फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी, यानी कि इंडिया एक फिफ्थ लार्जेस्ट जीडीपी है, बट क्या इंडिया में फिफ्थ लार्जेस्ट टैक्स कलेक्शन होता है? नहीं होता। तो ये क्या है कि जिस पेस से इंडिया में जीडीपी ग्रोथ हो रहा है, क्या उस पेस से टैक्स कलेक्शन भी बढ़ रहा है? तो this is what tax to GDP ratio, जो इंडिया में थोड़ा अभी काफी पुअर है कि हम जिस पेस से जीडीपी बढ़ रहा है हमारा उस पेस से टैक्स कलेक्शन नहीं बढ़ रहा है।
अब बात आ जाती है कि हमारे पास पैसा आता कहां से है, राइट। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें सारा data तो नहीं देखना है, बट जो टॉप थ्री data होता है जहां से हमारे पास सबसे ज्यादा पैसा आ जाता है, टॉप थ्री सोर्स होता है, उस पर ज्यादा फोकस करता है। तो सबसे ज्यादा पैसा हमारे कहां से आता है, हम बोरो करते हैं, बोरो एंड अदर लायबिलिटी, यानी कि ये क्या हो गया, ये हमारा कैपिटल रिसीट हो गया, या मैं क्या कर रहा हूं, मैं बोरो कर रहा हूं, यानी कि मेरी लायबिलिटी बढ़ रही है, राइट। तो ये बोरो एंड अदर लायबिलिटी से मेरे पास ज्यादा पैसा आ रहा है। इसके बाद मेरे पास पैसा आ रहा है इनकम टैक्स से, राइट। नाउ ये हो गया Revenue income, Revenue रिसीट हो गया। फिर आ रहा है मेरा जीएसटी से, और फिर आ रहा है मेरा कॉर्पोरेशन टैक्स से। तो इस तरीके से आप तीन या चार जो टॉप सोर्सेज है उस पर फोकस कर लो। अब जैसे पैसा आ रहा है तो पैसा जा भी रहा है। अब सबसे ज्यादा पैसा कहां जाता है कि ऑब्वियसली जब केंद्र सरकार के पास पैसा आएगा तो केंद्र सरकार खुद के पास नहीं रखती, वो क्या करती है, वो राज्य सरकार को देती, क्योंकि वो खुद के पास रख के क्या कर लेगी। कि राज्य सरकार क्या करती है कि अब जब मेरे घर के वहां पे मेरे को कोई रोड बनवानी है, राइट, या कोई भी तरीके का ब्रिज बनाना, तो वो कौन बनाएगा, वहां का म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बनाएगा, जिसको पैसा राज्य सरकार देगी। तो वही चीज है कि सबसे ज्यादा पैसा कहां जाता है, राज्य सरकार को जाता है, राइट। इसके अलावा दूसरा सबसे ज्यादा पैसा जाता है इंटरेस्ट पेमेंट। इंटरेस्ट पेमेंट को क्यों जाता है, क्योंकि सबसे ज्यादा पैसा हमारे पास आ कहां से रहा है, बोरोइंग से आ रहा है। तो जब हम बोरो कर रहे हैं यानी कि लोन ले रहा हूं, तो मेरे को इंटरेस्ट पेमेंट भी करना पड़ेगा। अपार्ट फ्रॉम दिस आ जाता है सेंट्रल सेक्टर स्कीम में जाता है हमारा, राइट, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम में जाता है, finance commission and other transfer में जाता है। तो अगेन यहाँ पे तीन सोर्स लेने हैं जहां से सबसे ज्यादा पैसा आया है और तीन सोर्स लेने हैं जहां पे सबसे ज्यादा पैसा जा रहा है, राइट। तो ये चीज हमने समझ ली। अब जो तीसरा हमें देखना है कि जो भी रिसोर्सेज ट्रांसफर्ड होते हैं स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को, वो कितना हो रहा है, यानी कि कितने लाख करोड़ में हो रहा है। तो 2021-22 में ये 17 लाख करोड़ था, 22-23 में ये 18 लाख करोड़ है, और 23-24 में ये 20 है, और इस बार जो बोला गया है वो 23 है। यानी कि आप देख रहे हो कि ये ग्राफ ऊपर जा रहा है। So this is the trend कि आप जो भी रिसोर्सेज आ रहे हैं केंद्र सरकार के पास, वो राज्य सरकार के पास ज्यादा से ज्यादा जा रहा है। फिर जो कॉन्सेप्ट आ जाता है दैट इज द डेफिसिट. अब डेफिसिट का मतलब क्या हो जाता है कि जो एक्सपेंडिचर है is more than income, that is the meaning of deficit. Okay, अब वेरियस टाइप के डेफिसिट होते हैं। पहला हो जाता है फिस्कल, फिर Revenue, प्राइमरी और इफेक्टिव Revenue डेफिसिट। अब इसको अगर हम समझते हैं, सबसे पहले अगर हम देखते हैं फिस्कल डेफिसिट, तो फिस्कल डेफिसिट क्या होता है कि जो भी टोटल एक्सपेंडिचर है is, इसको माइनस किया जाता है विद दी टोटल इनकम, यानी कि मेरा एक्सपेंडिचर ज्यादा है मेरे इनकम से तो उसको फिस्कल डेफिसिट कहा जाता है, राइट। अब अगर हम Revenue डेफिसिट देखते हैं तो इसके अंदर क्या है कि जो टोटल Revenue एक्सपेंडिचर है, टोटल Revenue एक्सपेंडिचर हमारा क्या था, सैलरीज हो गई, सब्सिडीज हो गई, जो हमारे डेली टाइप के एक्सपेंसेस होते हैं, राइट। जो टोटल Revenue एक्सपेंडिचर है उसमें से टैक्स Revenue यानी कि revenue income plus non tax revenue वो माइनस किया जाता है तो वो Revenue डेफिसिट हो जाता है। फिर आ जाता है प्राइमरी डेफिसिट। प्राइमरी डेफिसिट में फिस्कल डेफिसिट को यूज किया जाता है माइनस इंटरेस्ट पेमेंट। और फिर आ जाता है इफेक्टिव Revenue डेफिसिट, जिसके अंदर Revenue डेफिसिट में से grants in aid for capital asset से माइनस किया जाता है, राइट। सो इस तरीके से ये चार टाइप के डेफिसिट रहते हैं। हालाँकि हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने सारे तो, अ, अ, Revenue, प्राइमरी और इनके ये data तो याद रखने नहीं है, बट जो मेन चीज हमें याद रखनी है वो है फिस्कल डेफिसिट, जो पहले 6.4% था या और वो अब 4.9% हो गया, यानी कि सरकार का जो खर्चा है वो धीरे-धीरे कम हो रहा है, यानी कि जो डेफिसिट है वो डेफिसिट धीरे-धीरे कम हो रहा है। अब डेफिसिट को एक, एक और तरीके से भी देखा जाता है कि सरकार खर्चा कहाँ करती है, या तो वो सैलरी देती है, सब्सिडी देती है, या कोई भी तरीके का एसेट बनाती है। ये किसके लिए बनाती है? ये जनहित के लिए बनाती है, यानी कि लोगों के वेलफेयर के लिए ये सारी चीजें का एक्सपेंडिचर किया जाता है। तो ये कुछ हद तक सही भी माना जाता है। लेकिन दिक्कत क्या है कि जैसे आप देखोगे कि यहाँ पे 6.4% था और आप रिकॉल करोगे कि 2020 में कोरोना काल आया था। अब कोरोना काल में क्या हुआ था कि लोगों के पास इतना खास पैसा था नहीं, लोगों के पास पैसा नहीं था तो लोगों के पास पैसा घूम नहीं रहा था, और उससे इश्यू क्या हुआ था कि लोगों का परचेजिंग पावर ही नहीं था। तो सरकार ने वहाँ पे पैसा ज्यादा खर्चा किया ताकि लोगों के हाथ में पैसा आए, हेंस तब फिस्कल डेफिसिट 6.4% था। और अब जो बोल रहे हैं वो 4.9% है, यानी कि इंडिया किसके तरफ जा रहा है? India is going towards fiscal consolidation, right, यानी कि ये फिस्कल कंसोलिडेशन की तरफ जा रहा है। ओके, तो इस तरीके से हमने समझ लिया कि ट्रेंड्स इन डेफिसिट भी है। अब जो डेफिसिट फाइनेंसेस के सोर्सेस क्या होते हैं, हालाँकि ये सारे फिगर्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि सरकार जब एक्सपेंडिचर ज्यादा कर देती है इनकम से तो पैसा लाती कहाँ से, या तो वो लोगों से उठाएगी, मार्केट से बोरो करती है, या फिर वो खुद से पैसा छापती है, यानी कि वो आरबीआई से छपवाती है। तो चार सोर्सेज होते हैं मेजरली, एक तो मार्केट बोरोइंग हो गया, शॉर्ट टर्म बोरोइंग हो गई, कोई भी सिक्योरिटी के अगेंस्ट हो गया, या अदर टाइप का सोर्सेज हो गया, यानी कि, अ, प्रोविडेंट फंड हो गया, या अदर टाइप के कैश बैलेंसेस हो गए, right. These figures are not that important, बस इसके सोर्सेज आपको पता होना चाहिए कि चार मेजर सोर्सेज होते हैं।
अब जो दूसरा चीज है that is कि ग्लोबल कंटेक्स्ट को बहुत अच्छे से कंसिडर किया जाता है जब भी आपकी डोमेस्टिक पॉलिसी बनती है। कैसे? अब कोई भी टाइप की ग्लोबल अनसर्टेनिटी हुई है, यानी कि मान लीजिए कि रशिया यूक्रेन क्राइसिस हुआ, या फिर इसराइल पैलेस्टीन का इशू हुआ, इसराइल इसराइल ईरान का इशू हुआ, अफगानिस्तान का इशू हुआ, तो इसमें क्या होता है कि अभी एट प्रेजेंट जो ग्लोब है वो ग्लोबलाइजेशन एरा में है। ग्लोबलाइजेशन एरा यानी कि एक कंट्री एक से कुछ इंपोर्ट कर रही है तो दूसरे को कुछ एक्सपोर्ट कर रही है, यानी कि हर कंट्री एक दूसरे पे काफी ज्यादा निर्भर है। ओके, लेकिन जब भी इस तरीके के जियोपॉलिटिकल क्राइसिस होते हैं तो यहाँ पे इशू क्या होता है कि जब कोई भी इंपोर्ट करना होता है या एक्सपोर्ट करना होता है, अब जैसे मेरे को समझ लीजिए कि अफगानिस्तान से वॉलनट यानी कि अखरोट बहुत फेमस है, तो इंडिया में वहां से बहुत सारे अखरोट मंगाए जाते हैं, तो ये या तो बाय रोड आएंगे, बाय एयर आएगा या बाय वाटर आएगा। बट जब भी ग्लोबल अनसर्टेनिटी होती है या इस तरीके के क्राइसिस होते हैं तो सबसे ज्यादा हैम्पर क्या होता है कि ये जो ट्रेड रूट्स है इसको ब्लॉक कर दिया जाता है। तो जब ट्रेड रूट्स ब्लॉक हो जाते हैं तो वहां पे शिपिंग में डिसरप्शन आ जाती है। अब डिसरप्शन आने से क्या हुआ कि इंडिया में अखरोट नहीं पहुंच पाए, लेकिन डिमांड उतनी थी, सप्लाई कम हो गई, तो इससे क्या हुआ कि एक मिसमैच हुआ जिससे अखरोट का प्राइसेस काफी ज्यादा बढ़ गया एंड उससे क्या हुआ कि जो भी टाइप के एसेट है उसमें प्राइसेस बढ़ गए। तो ये चीज budget में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने मेंशन करी है कि इस बार का जो budget है उसके अंदर ग्लोबल कंटेक्स्ट की चीजें भी कंसिडर्ड की गई है कि अनसर्टेनिटी के चलते शिपिंग में डिसरप्शन होता है और एसेट प्राइसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं, राइट। फिर जो दूसरी चीज है that is tax slabs. ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा अट्रैक्ट करता है कि अगर मैं तीन लाख तक का रुपए कमाऊंगा तो मेरे पे टैक्स नहीं लगता, उसके बाद मेरे पे प्रोग्रेसिव टैक्सेशन लगना सकता है। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का मतलब क्या है कि जितना ज्यादा मैं पैसा कमाता जाऊंगा उतना ज्यादा मेरा जो टैक्स है वो बढ़ता जाएगा, कि पहले फाइव परसेंट था, फिर वो टेन हुआ, फिफ्टीन हुआ, ट्वेंटी हुआ और देन फिर वो थर्टी हो गया। Okay, so this is the trend. <clears throat> अब ये तो सारा हमने ट्रेंड के बारे में बात कर लिया। अब एक और जो चीज जो हाईलाइट करी है budget में जो थोड़ी इंपॉर्टेंट है, that is the customs duty का। अब इंडिया में गोल्ड और सिल्वर एक काफी डोमिनेटिंग फैक्टर है कि लोग या तो पहनते हैं या फिर वो घर पे स्टोर करके रखते हैं। अब एक साथ तो इतना सारा पहनते नहीं, तो मेजरली वो स्टोर रहता है या फिर वो लॉकर में डिपॉजिट रखते हैं, तो इस तरीके से रहता है। तो इसका इंपोर्ट बहुत हो रहा था, तो सरकार ने क्या किया कि जो इंपोर्ट था उस पर कस्टम ड्यूटी लगती थी पहले पंद्रह परसेंट, वो कम करके सिक्स परसेंट कर दिया सरकार ने। <clears throat> ओके, और इसी के साथ जो प्लेटिनम है उस पर 15.4% से कम करके 6.4% कर दिया। अब इससे जब सरकार से सवाल पूछा गया कि ऐसा क्यों किया है, तो सरकार ने बोला कि जब कस्टम ड्यूटी ज्यादा थी तो वो काफी ज्यादा महँगा बिकता था, अब वो महँगा होता था तो वहाँ पे स्मगलिंग काफी ज्यादा बढ़ गई थी। ओके, और दूसरी चीज ये बोली कि इंडिया में जब कोई भी गोल्ड इंपोर्ट करता है तो वो खुद में घर में रखने के लिए नहीं करता है, गोल्ड इंपोर्ट किया जाता है क्योंकि इंडिया में डिजाइनर ज्वेलरीज बनती है। अब ये डिजाइनर ज्वेलरीज क्या होती है कि ये एक्सपोर्ट होती है दूसरी कंट्रीज में। तो कहने का मतलब क्या है कि जो गोल्ड इंपोर्ट किया है वो एक रॉ मटेरियल था, तो उसने क्या किया, वो गोल्ड से वैल्यू एडिशन किया एंड उसके बाद में एक डिजाइनर ज्वेलरी बनाई और वो ज्वेलरी को फिर बाहर मार्केट में एक्सपोर्ट किया। तो सरकार ने कहा कि इससे दो फायदा होगा, पहला स्मगलिंग रुक जाएगी और दूसरा इसका वैल्यू एडिशन बढ़ जाएगा गोल्ड का। इंडिया में लोग ज्यादा गोल्ड खरीदेंगे, इंपोर्ट करेंगे, ज्यादा डिजाइनर ज्वेलरी बनाएँगे और वो डिजाइनर ज्वेलरी को ज्यादा एक्सपोर्ट करेंगे। तो इस तरीके से ये इंडिया को फायदा करेगा। तो इसलिए यहाँ पे कस्टम ड्यूटी का कॉन्सेप्ट रखा है। <clears throat> नेक्स्ट है कि वुमेन फ्रेंडली स्कीम लाई गई है, जिसके अंदर ये बताया गया है कि जो ऑलरेडी स्कीम है वहाँ पे 3 लाख करोड़ से ज़्यादा का आ, आ, budget बनाया गया है, जिसके अंदर वुमेन लेड डेवलपमेंट स्कीम होगा। और इसके अलावा सबसे जो इंपॉर्टेंट स्कीम नई लॉन्च करी है दैट इज वात्सल्य, जिसके अंदर पेंशन स्कीम जिसको कहा गया है। और वात्सल्य स्कीम में क्या होगा कि मान लीजिए मेरी एक बेटी हुई है, तो वो बेटी के लिए जब वो हुई है तब से 18 साल तक मैं हर साल उसका एक प्रीमियम भरूँगा अंडर दिस वात्सल्य स्कीम। और जब वो 18 साल की हो जाएगी तो बेटी पे निर्भर करता है कि वो पैसे का वो यूज करेगी फॉर हायर एजुकेशन के लिए या वो पैसा वो डिपॉजिट करेगी फॉर ईपीएफओ के लिए, यानी कि वो नेशनल पेंशन स्कीम में आ जाएगी। और जब वो ईपीएफओ में चला जाएगा वो पैसा, तो जब वो बेटी रिटायर होगी मेरी, यानी कि जब वो 40-50 साल की जब भी रिटायर होगी, तो उसको हर महीने या हर साल एक पेंशन आता जाएगा, राइट। तो इस तरीके से काफी लॉन्ग टर्म टाइप की सी ये स्कीम सरकार ने लॉन्च करी गई है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है वो है कि budget को लेके प्रायोरिटीज बनाई गई है कि there are 9 type of priorities जो budget में इंपॉर्टेंट रखी गई है। ओके, तो सबसे एक एक करके हम ये सारी प्रायोरिटी को समझते हैं। तो सबसे पहली प्रायोरिटी क्या है, productivity and resilience in agriculture. अब प्रोडक्टिविटी का जैसे मैंने पहले डिस्कस किया था कि एक एग्रीकल्चर लैंड पे जब 3 किसान काम करते हैं तो 100 टन का एग्रीकल्चर, 100 टन का गेहूँ प्रोड्यूस हो रहा है। अब जब वो 3 की जगह 5 कर रहे हैं तो भी 100 टन का हो रहा है। तो इससे क्या है कि वहाँ की प्रोडक्टिविटी कम हो रही है, तो वो प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करने की जरूरत है।
दूसरी चीज ये बोली है सरकार ने कि ये सारे एग्रीकल्चर में इंडिया में क्लाइमेट का बहुत बड़ा रोल है, लेकिन इंडिया में क्लाइमेट रिजीलियंस एग्रीकल्चर नहीं है। रिजीलियंस यानी कि आप इस तरीके के एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी बनाओ, इस तरीके से रिसर्च करो कि जो क्लाइमेट के में मेजर इशू क्या होता है क्लाइमेट में, जैसे या तो बारिश बहुत ज़्यादा हो गई, गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई या सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई, तो इससे क्या होगा कि जो वहाँ की फसल है वो ख़राब हो जा रही है। तो इस तरीके की फसल बनाओ कि जो इस तरीके से इतना ज़्यादा हमारे अनाज को इम्पैक्ट ना करे। या तो आप इरिगेशन फैसिलिटी बढ़ा दो, या फिर आप इस तरीके के शेल्टर बनाओ कि बहुत ज़्यादा गर्मी का इफेक्ट ना हो या बहुत ज़्यादा सर्दी का इफेक्ट ना हो। तो कहने का मतलब क्या है कि एग्रीकल्चर में प्रोडक्टिविटी के साथ रिजीलियंस भी बढ़ाना है। तो ये कब होगा? जब आप एग्रीकल्चर रिसर्च को और ज़्यादा ट्रांसफॉर्म करोगे, फिर आप कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को और ज़्यादा लेके आओगे, सप्लाई चेन को और ज़्यादा बढ़ाओगे। सप्लाई चेन का मतलब क्या है कि जब किसान कोई भी अनाज उगाता है तो उगा के फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के पास आता है। अब ये फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया क्या करता है, ये बिलो पॉवर्टी लाइन वालों को देता है। अब दिक्कत ये हो रही है कि जो अनाज किसान ने उगाया है वो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया तक पहुंच नहीं रहा है, और अगर जो पहुंच गया है तो वो गरीब तक नहीं पहुंच रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो सप्लाई चेन है यानी कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। और दूसरी बात क्या है कि सप्लाई चेन में स्टोरेज फैसिलिटी भी आती है कि हमारे में इंडिया में ऐसा है कि एक साइड एक गरीब जो है वो भुखमरी में जी रहा है और दूसरी साइड हमारा जो टन्स ऑफ अनाज है, जो गेहूं और चावल है, वो पड़ा पड़ा सड़ रहा है। तो वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए। सो that means कि जो सप्लाई चेन है, सरकार ने कहा हम इस पे ज्यादा फोकस करेंगे। फिर बोला सरकार ने कि हम आत्मनिर्भर बनेंगे, मस्टर्ड में बनेंगे, ग्राउंडनट में बनेंगे, सीसम में, सोयाबीन और सनफ्लावर में, ये सब में हमें आत्मनिर्भर बनना जरूरी है। और बोला कि हमें नई टाइप की वेरिएट वेराइटीज लानी पड़ेगी। ये वेराइटीज क्या होगी, ये रिजिलियंट रहेगी, यानी कि ये प्रोडक्टिविटी भी मेंटेन करेगी और ये रिजिलियंट भी रहेगी, ताकि हमारे क्लाइमेट से लेके और ज़्यादा इशू ना हो। इसके अलावा बोला है कि हम नेचुरल फार्मिंग पे फोकस करेंगे, यानी कि हम फर्टिलाइजर्स का यूज़ नहीं करेंगे, राइट, कोई भी केमिकल्स का यूज़ नहीं करेंगे। और बोला है कि अगले दो साल में हम एक करोड़ किसान को सपोर्ट करेंगे बाय सर्टिफिकेशन एंड ब्रांडिंग से। फिर बोला है कि हम श्रिम्प का प्रोडक्शन इंक्रीज करेंगे, श्रिम्प का प्रोडक्शन इंक्रीज करके हम उसको एक्सपोर्ट करेंगे और इसके अंदर सपोर्ट करेगा हमें नाबार्ड। और बोला है कि जो एग्रीकल्चर है उसके अंदर हम डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर लाएंगे, कि यानी कि जो भी लैंड्स है वो डिजिटाइज होगी, राइट, उनका एक रिकॉर्ड डिजिटाइज रहेगा, किसानों को डिजिटाइज भी रहेगा। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आ जाता है डिजिटल लिटरेसी का, कि यहाँ पे लोगों को पढ़ाना है कि आपको डिजिटल टेक्नोलॉजीज यूज कैसे करनी है, राइट। फिर डिजिटल क्रॉप सर्वे होगा इन 400 डिस्ट्रिक्ट में। तो इस तरीके से सरकार ने बजट में ये चीज बताई है।
नेक्स्ट आ जाता है एम्प्लॉयमेंट एंड स्किलिंग। अब एम्प्लॉयमेंट आपको याद होगा कि जब इस बार के चुनाव हो रहे थे लोकसभा के, तो रोजगार एक बहुत बड़ा इश्यू बन गया था, क्योंकि इंडिया में क्या है कि एक जब यूथ है उसने स्कूल कंप्लीट करी, उसने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, इनफैक्ट उसने पोस्ट ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया, फिर भी उसको नौकरी नहीं मिल रही है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। क्यों नहीं मिल रही? क्योंकि उसके पास स्किल नहीं है। बहुत सारी एमएनसीज कह रही है कि भले ही आप पोस्ट ग्रेजुएट हो, बट आपके पास वैसी स्किल नहीं है कि जो हमें चाहिए। तो सरकार ने बोला है कि हम इस बार रोजगार भी देंगे और हम स्किल भी बढ़ाएंगे। तो इसके लिए सरकार ने पांच टाइप की स्कीम लॉन्च करी है फॉर जॉब, जॉब क्रिएशन के लिए। तो पहली क्या है कि जो पहली बार जॉब लग रहे हैं, यानी कि पहली बार वो जो फॉर्मल सेक्टर में नौकरी आ रही है, फॉर्मल सेक्टर में नौकरी यानी कि जब मेरी सैलरी में से पीएफ कट रहा है, यानी कि प्रोविडेंट फंड कट रहा है, तो बोला कि जो पहली बार नौकरी में आ रहे हैं उनको हम तीन इंस्टॉलमेंट में पंद्रह हजार रुपए देंगे ताकि उनको और ज्यादा इंसेंटिव महसूस हो। दूसरी स्कीम में बोली है कि अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में कोई भी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को हायर करता है तो वहां पे एम्प्लॉय के साथ एम्प्लॉयर दोनों को इंसेंटिव दिया जाएगा। एम्प्लॉय कौन होता है? जो नौकरी मांग रहा है। एम्प्लॉयर वो होता है जो नौकरी दे रहा है। तो अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में कोई भी जॉब क्रिएट होती है और वो जॉब में दोनों का पहले चार साल में ईपीएफओ में कंट्रीब्यूशन होता है तो दोनों को इंसेंटिव दिया जाएगा। जो थर्ड टाइप की स्कीम बताई गई है कि जो नौकरी दे रहा है एम्प्लॉयर, राइट, कि कोई भी एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को नौकरी दी है और उसको दो साल तक का ईपीएफओ का कंट्रीब्यूशन करवा दिया है तो भी उसको इंसेंटिव मिलेगी। यानी कि अब ऐसा है कि नौकरी लोगे तो भी आपको इंसेंटिव मिलेगा, नौकरी दोगे तो भी आपको इंसेंटिव मिलेगा। और जो दूसरा पार्ट है ये स्कीम का कि स्किल डेवलपमेंट की बात करी गई है। तो these are the fourth and the fifth scheme. Skill development में ये बोला है सरकार ने कि आने वाले पांच साल में हम 20 लाख युवा का स्किल डेवलपमेंट करेंगे, जिसके अंदर हम इंडस्ट्री और जो राज्य सरकार है दोनों से कोलैबोरेट करेंगे। फिफ्थ चीज बोली है कि हम यहाँ पे इंटर्नशिप स्कीम लाएंगे, जिसके अंदर ये बोला कि जो एक करोड़ युवा है वो 500 टॉप कंपनीज में उनको इंटर्नशिप करवाएंगे, जिससे क्या होगा कि उनको स्टाइफंड भी मिलेगा 5000 प्रति महीना, और जब इंटर्नशिप करेंगे तो क्या होगा कि मेरा स्किल बढ़ेगा, मेरा स्किल बढ़ेगा तो मेरा रेज्यूमे स्ट्रांग होगा, मेरा रेज्यूमे स्ट्रांग होगा तो मेरे को फ्यूचर में और ज्यादा एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, राइट। तो ये चीज करी गई है। इसके अलावा सरकार ने बोला है कि हम वुमेन के लिए वर्किंग हॉस्टल बनाएंगे, जिसके अंदर वुमेन का पार्टिसिपेशन हम वर्कफोर्स में और भी ज्यादा इंक्रीज कराएंगे। फिर बोला है कि हम साढ़े सात लाख तक का लोन देंगे हर साल पच्चीस हजार बच्चों को कि वो अपनी पढ़ाई को अच्छे से करे। और अगर किसी बच्चे को हायर एजुकेशन करना है इंडिया में तो हम उसको 10 लाख तक का लोन देंगे, जिसके अंदर इंटरेस्ट सबवेंशन भी होगा। यानी कि अगर 8% इंटरेस्ट रेट है तो उसके अंदर 3% का इंटरेस्ट सबवेंशन होगा, यानी कि बचा कितना, 5% का ही इंटरेस्ट उसको लोन पे देना पड़ेगा, राइट। तो ये चीज है। फिर जो नेक्स्ट आ जाता है दैट इज इंक्लूसिव ग्रोथ। अब इंक्लूसिव ग्रोथ का मतलब क्या है कि इंडिया में हम देख रहे हैं कि जो वेस्ट साइड है, यानी कि गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला और ये सब है, ये काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड स्टेट है। वेरेज अगर हम ईस्ट साइड देखते हैं तो बिहार है, उड़ीसा है, झारखंड है, इनफैक्ट आंध्र प्रदेश है, ये सारे इतने ज़्यादा डेवलप्ड है नहीं। तो सरकार ने ये बोला कि हम इस बार ये रीजनल डिस्पैरिटी हटा, हटा के सारे ही राज्यों को साथ में ग्रोथ करेंगे, उसको इंक्लूसिव ग्रोथ करते हैं। इंक्लूसिव ग्रोथ का अगर हम वापस देखते हैं कि अगर आपने ये पिरामिड हमने रिकॉल किया कि तीन क्लास है, तो अगर इंडिया में इनकम बढ़ रही है या इंडिया में रोजगार बढ़ रहा है तो वो तीनों क्लास में बढ़ना चाहिए, तो वो इंक्लूसिव ग्रोथ हो गया। इंक्लूसिव का मतलब क्या है कि you are including every section of the society irrespective of the gender और कास्ट और anything, right. So that is the meaning of inclusive growth. तो सरकार ने ये बोला कि हमें इंक्लूसिविटी इंक्रीज करनी है, राइट। तो इसके लिए पूर्वोदया एक नई स्कीम लाया है जिसका टैगलाइन है विकास भी और विरासत भी, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि जो ईस्टर्न स्टेट्स हैं इंडिया के, बिहार है, झारखंड है, वेस्ट बंगाल है, ओडिशा है और आंध्र प्रदेश है, वहां पे हम इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी बढ़ाएंगे ताकि हम विकसित भारत बन सके। विकसित भारत तब बनेगा जब आपके कंट्री में सबका पार्टिसिपेशन होगा फॉर एम्पावरमेंट, यानी कि सब एम्पावर रहेंगे तब वो विकसित भारत बन जाएगा। इसके अलावा इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाएगी सरकार ये सारे राज्यों में। एंड then हमने ये स्कीम तो देख ही ली है कि 3 लाख करोड़ से ज़्यादा वुमेन के लिए और गर्ल के लिए स्कीम रहेगी। इसके अलावा सरकार ने बोला है कि प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान, यानी कि इंडिया में अर्बन एरिया तो ग्रो हो रहा है बट रूरल एरिया अभी भी ग्रो नहीं हो रहा है और मेजोरिटी ऑफ इंडिया पॉपुलेशन अभी भी रूरल एरिया में रह रहा है। तो सरकार ने ये स्कीम में ये बोला कि 63,000 जो विलेजेस है, जो रूरल एरिया है, वहां पे 5 करोड़ ट्राइबल लोगों को इकोनॉमिक और सोशल अपॉर्चुनिटी इंक्रीज करेंगे, राइट, ताकि वो भी इंक्लूसिव ग्रोथ का पार्ट बन सके। फिर इसके अलावा बोला सरकार ने कि हम 100 से ज्यादा इंडियन पोस्ट पेमेंट ब्रांचेस बनाएंगे ताकि नॉर्थ ईस्ट रीजन भी इंक्लूसिव ग्रोथ का पार्ट बने। एंड स्पेशली सरकार ने आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट को भी इसमें मेंशन किया है, जिसके अंदर बोला है कि हम 15,000 करोड़ का आपको फाइनेंशियल सपोर्ट देंगे, जहां पे पोलावरम प्रोजेक्ट के बारे में बताएंगे। पोलावरम प्रोजेक्ट क्या है इसको कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करो। एंड देन बोला कि वहां पे हम एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर भी लाएंगे, that is power, water, railways, roads and industrial corridors रहेगा।
ओके, नेक्स्ट है is the manufacturing and service sector. अब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में मैंने बोला है कि एमएसएमई पे सरकार ज्यादा फोकस कर रहा है। क्यों? क्योंकि एमएसएमई लेबर हायर करता है, मशीनरी नहीं। तो जितने ज्यादा लेबर हायर होंगे उतना ज्यादा इंडिया में ग्रोथ बढ़ेगा। तो सरकार चाहती है कि एमएसएमई इंडस्ट्री ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ हो, और इसके लिए सरकार ने जो मुद्रा लोन थे, जिसके अंदर तीन टाइप के लोन थे, किशोर, शिशु और तरुण, तो उसके अंदर चेंजेस किए हैं, जिसके अंदर बोला है कि जो तरुण कैटेगरी में लोन मिलता था पहले 10 लाख का, वो बढ़ा के 20 लाख कर दिया गया है, जिन्होंने पहले रीपे किया है टाइम पे। अपार्ट फ्रॉम दिस ये बोला है कि यहाँ पे जो भी फूड सेक्टर में है एमएसएमई, वहाँ पे क्वालिटी और सेफ्टी टेस्टिंग मेंटेन रहेगा, उनको क्रेडिट सपोर्ट मिलेगा और उन पे रेगुलर असेसमेंट भी रहेगा। ओके, फिर एक और चीज बोली है कि 12 इंडस्ट्रियल पार्क रहेंगे जो डेवलप किए जाएंगे under national industrial corridor development programme. फिर बोला है कि जो भी इंडस्ट्रियल वर्कर है उनके लिए हम डॉर्मेट्री टाइप अकोमोडेशन बनाएंगे, राइट, जो रेंटल हाउसिंग के अंदर रहेगा। देन बोला है कि क्रिटिकल मिनरल्स पे फोकस करेंगे। अब क्रिटिकल मिनरल्स क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन वो है कि ये स्कैरसिटी में रहते हैं, और दूसरा ये जिस कंट्री के पास है वो एक बहुत बड़ा इंपैक्ट कर सकते हैं पूरे ग्लोब पे। अब यहाँ पे एग्जाम्पल ये आ जाता है कि क्रिटिकल मिनरल का एक एग्जाम्पल है कॉपर, यानी कि तांबा, जो हम बचपन में फेंक रहे थे या जो पहले तांबे का लोटा होता था जिसके अंदर पानी पीते थे हम, वो अब नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि पूरे वर्ल्ड में इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड बढ़ गई है, सोलर पैनल की डिमांड बढ़ गई है, और ये हर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो हो जाते हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल हो गया या सोलर पैनल हो गया, वहां पे कॉपर एक बहुत बड़ा रॉ मटेरियल यूज होता है। ओके, तो यहाँ पे मेजर इश्यू ये आ जाता है कि इंडिया के पास खुद का इतना ज्यादा कॉपर प्रोडक्शन है नहीं। Copper is just one example of critical mineral asset. कौन सी कंट्री के पास सबसे ज्यादा क्रिटिकल मिनरल्स है, ये प्लीज कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। बट अभी के लिए आप इतना समझिए कि critical minerals are very important for an economy, क्योंकि हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, हमें इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बनाने हैं, हमें सोलर पैनल्स बनाने हैं, तो वहाँ पे क्रिटिकल मिनरल्स का काफ़ी ज़्यादा यूज होता है। तो यहाँ पे budget में मेंशन किया गया है कि हम क्रिटिकल मिनरल का डोमेस्टिक प्रोडक्शन इंक्रीज करेंगे, उसका रिसाइकलिंग एंड ओवरसीज एक्विजिशन भी बढ़ाएंगे। फिर जो लास्ट चीज इसके अंदर मेंशन करी गई है कि अगर कोई भी टाइप का केस होता है, डिस्प्यूट होता है, तो उसके लिए ट्रिब्यूनल को और ज्यादा स्ट्रेंथन किया जाएगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, और एपेलेट ट्रिब्यूनल, एपेलेट ट्रिब्यूनल यानी कि अपील करना, अगर मैं हाई कोर्ट के फैसले से सेटिस्फाई नहीं हूं तो मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। तो सेम चीज इंडस्ट्री सेक्टर में भी होती है कि ट्रिब्यूनल होता है और फिर एपेलेट ट्रिब्यूनल होता है कि जो इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन को स्पीड अप कर सके। <clears throat> नेक्स्ट है इज़ दी अर्बन डेवलपमेंट. अब अर्बन डेवलपमेंट में ऐसा है कि कई सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जैसे हमें पता है कि वुमेन एम्पावर नहीं है अर्बन डेवलपमेंट में इतनी, जो हाउस होल्ड वुमेन है यानी कि जो वाइफ है वो ज़्यादा डिपेंडेंट है अपने हस्बैंड पे। वेर इज रूरल एरिया में ऐसा होता है कि कई सारी वुमेन खेत में काम करती है, यानी कि उनकी प्रोडक्टिविटी है, बट अर्बन एरिया में वुमेन की प्रोडक्टिविटी कम है as compare to rural area. तो सरकार ने यहाँ पे कई सारी टाइप के इनिशिएटिव लाया, जिसमें एक इनिशिएटिव है स्टैंप ड्यूटी का कॉन्सेप्ट है। स्टैंप ड्यूटी में सरकार ने ये बोला है कि जब कोई भी प्रॉपर्टी लेते हैं तो अगर आप वो वुमेन के नाम पे लोगे तो आपकी स्टैंप ड्यूटी कम लगेगी। So this is one of the initiative कि यहाँ पे वुमेन का एम्पावरमेंट और ज़्यादा इंक्रीज हो जाए। इसके अलावा बोला है कि अर्बन एरिया में स्ट्रीट मार्केट बहुत चलते हैं, या तो कोई फूड मार्केट हो गया, या कोई कपड़े का मार्केट हो गया, या कोई इलेक्ट्रॉनिक मार्केट हो गया। अब ये क्या करते हैं कि ये जो लोकल लोग हैं, ये लोकल लोगों को एम्प्लॉय करके रखते हैं कि कोई भी फूड मार्केट है या कपड़े का मार्केट है तो वो लोकल लोगों को एम्प्लॉय करके रखते हैं। तो लोकल लोग क्या करते हैं, वो पूरे साल रोजगार रहते हैं। तो सरकार ने ये बोला कि मान लीजिए कि एक सब्जी मंडी है, अब वो सब्जी वाले को एक मंडी, एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बना दो, तो वो क्या करेगा, पूरे साल अपनी सब्जी वहां पे बेच पाएगा और पूरे साल खुद को रोजगार रख पाएगा। तो इसके लिए बोला कि हम ये स्ट्रीट मार्केट्स को और भी ज्यादा प्रमोट करेंगे। फिर बोला है कि ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट होगा। इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं कि बुलेट ट्रेन आ रही है। अब इंडिया में बुलेट ट्रेन का रूट आ रहा है बॉम्बे से, मुंबई से अहमदाबाद। अब देखा जाए तो गुजरात और महाराष्ट्र दोनों ही डेवलप स्टेट है। तो कहने का मतलब ऐसा है कि जब डेवलप स्टेट में कोलैबोरेशन होता है या इस टाइप का इनिशिएटिव आता है तो वहां पे परचेजिंग पावर है लोगों का कि वो बुलेट ट्रेन का यूज कर सके। और महाराष्ट्र और गुजरात में व्यापार बहुत होता है, डायमंड को लेके हो गया, टेक्सटाइल को लेके हो गया। तो जब मुंबई से अहमदाबाद बुलेट ट्रेन बनेगी तो जो डिस्टेंस ऑफ ट्रैवल है वो तो उतना ही रहेगा, पर जो टाइम है, टाइम ट्रैवल है, वो बहुत ज्यादा कम हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि वहां पे व्यापार और ज्यादा बढ़ेगा, यानी कि वहां पे डेवलपमेंट होगा। ये डेवलपमेंट क्यों हुआ? क्योंकि वहां पे ट्रांसपोर्ट बढ़ गया। तो वही चीज सरकार कह रही है कि ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट करना है हमें। और दूसरा जो चौथा इशू जो रहता है यहाँ पे अर्बन एरिया में, that is the water management. अब वाटर मैनेजमेंट का मेजर इशू क्या है इंडिया में कि वाटर मैनेजमेंट को लेके कि जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली में मैं देखता हूँ कि समर मंथ में वहां पे पानी या तो पानी नहीं आएगा और अगर आएगा तो बहुत ही ज्यादा गंदा आएगा। तो जो टैप वाटर का इशू है वो है। इसके अलावा जो वेस्ट है, सॉलिड वेस्ट है, उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज्यादा जरूरी है अर्बन एरिया में। तो ये सारी चीजों के लेके कि वाटर सप्लाई होना चाहिए, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट होना चाहिए, तो ये सारे प्रोजेक्ट पे एम्फेसाइज किया है सरकार ने।
इसके अलावा सरकार ने बोला है कि प्रधानमंत्री आवास योजना 2.0 पे ज़्यादा एम्फसाइज किया है। इसके लिए 10 लाख करोड़ का एक इन्वेस्टमेंट बनाया है, जिसके अंदर बोला है कि हम एक करोड़ अर्बन पुअर और मिडिल क्लास लोगों को घर देंगे। और इसके अलावा जो लोग रेंट पे रहते हैं वहां पे ट्रांसपेरेंसी लाएंगे कि जो रेंटल हाउसिंग मार्केट है वो और ज्यादा ट्रांसपेरेंट हो, ताकि वहां पे रेगुलेशन और एफिशिएंट वे में हो सके। नेक्स्ट आ जाता है एनर्जी सिक्योरिटी। अब एनर्जी सिक्योरिटी में हमें पता है कि इंडिया रिन्यूएबल पे ज्यादा जा रहा है। ओके, इंडिया रिन्यूएबल पे ज्यादा जा रहा है, तो एनर्जी सिक्योरिटी का मेजर कॉन्सेप्ट ये रहता है। अब यहाँ पे बोला है कि budget में क्या टाइप के चीजों पे फोकस करना चाहिए। तो पहला तो बोला है कि न्यूक्लियर एनर्जी को हमें यूज करना है फॉर पीसफुल पर्पस, यानी कि फॉर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए। फिर बोला कि जो भी एनर्जी हो रही है उसका प्रॉपर वे में ऑडिट होना चाहिए। थर्ड चीज बोली है कि वहां पे स्टोरेज पॉलिसी लानी चाहिए। अब इंडिया में प्रॉब्लम क्या है, इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में प्रॉब्लम ये है कि जो भी रिन्यूएबल एनर्जी हम बना तो ले रहे हैं, मतलब कि हमने सोलार से बना लिया, हमने एयर से बना लिया, विंड से बना लिया, अब वो एनर्जी जनरेट हुई हुई को हम स्टोर नहीं कर पा रहे क्योंकि हमारे पास अभी तक इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं। हमारे पास क्या पूरे वर्ल्ड में ही किसी के पास कुछ खास इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं, तो वहाँ पे पंप स्टोरेज फैसिलिटी का एक इश्यू आता है, तो बोला कि उसको हम एड्रेस करेंगे। फोर्थ चीज जो है वो है थर्मल पावर प्लांट। अब थर्मल पावर प्लांट किस पे होता है, वो कोल के बेस पे होता है। तो यहाँ पे स्टूडेंट सवाल ये उठाता है कि एक साइड हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जा रहे हैं और दूसरे साइड सरकार budget में बोल रही है कि हम कोल के लिए एक प्रॉपर और पावर प्लांट सेटअप करेंगे। तो यहाँ पे दिक्कत ये हुई है कि economic survey में ये चीज data आया था कि जो कोल है इंडस्ट्री उस पे कई सारे लोग डिपेंडेंट है फॉर एम्प्लॉयमेंट पर्पस, यानी कि कोल माइनिंग पे कई सारे लोग डिपेंडेंट है, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग है कि कोल से रिलेटेड कई सारे लोग जो है जिनको रोजगार मिल रहा है, तो अभी हम उससे बाहर नहीं आ सकते, तो हेंस इसका इंपॉर्टेंस है अभी। इसके अलावा सरकार ने प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना लाया है कि हम एक करोड़ घर वालों को फ्री इलेक्ट्रिसिटी देंगे, जिसके अलावा हम 300 यूनिट एनर्जी हर महीने फ्री रखेंगे, जिसके अंदर इतने सारे करोड़ रजिस्ट्रेशन इसका फायदा उठा भी चुके हैं। फिर आ जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर। ना इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोई भी कंट्री के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब ये होता है कि आप एक चीज़ से दूसरी चीज़ करने में आपको जो बीच में ईज है वो ईज का नाम इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, राइट। तो उसके लिए सरकार ने 11 लाख करोड़ का एक budget बनाया गया है, जिसके अंदर ये बोला कि डेढ़ लाख करोड़ का हम स्टेट जो राज्य सरकार है उनको लोन देंगे इंटरेस्ट फ्री, बिना ब्याज के हम उनको लोन देंगे ताकि वो और ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रीज कर सके। एंड बोला कि हम रूरल एरिया पे भी फोकस करेंगे फॉर ग्राम सड़क योजना में कि हर ऑल वेदर रोड कनेक्टिविटी लानी है इन 25,000 रूरल हैबिटेशंस।
इसके अलावा बोला है कि दो चीज़ है, एक है इरिगेशन और दूसरा है फ्लड मैनेजमेंट, जिस पे हम फोकस करेंगे। इरिगेशन का मतलब क्या होता है कि एक किसान या तो बारिश पे डिपेंड होता है या फिर वो पाइप लगाता है। तो जो पाइप लगा के पानी लाया है ना, वो इरिगेशन फैसिलिटी होती है। तो बोला कि इसको हम इंक्रीज करेंगे। कैसे इंक्रीज करेंगे? हम यहाँ पे रिवर लिंकिंग के प्रोजेक्ट्स लाएंगे, जिसके लिए हम 11,500 करोड़ का एक फंड बनाया गया है। इसके अलावा अगर हम फ्लड मैनेजमेंट की बात करें तो हमें कॉन्सेप्ट पता है, the concept of urban flooding. Urban flooding में ऐसा है कि अर्बन एरियाज बन तो गए हैं बहुत सारे। फॉर एग्जांपल दिल्ली में भी जब भी, भी छोटी सी भी बारिश हो जाती है, थोड़ी सी बारिश हो जाती है, तो उधर काफ़ी ज़्यादा पानी भर जाता है। So that is what urban flooding area हो जाता है। तो इसका एग्जाम्पल हम हर साल पढ़ते हैं, आसाम में और सिक्किम में, इनफैक्ट उत्तराखंड में ये अर्बन फ्लडिंग का होता है। तो बोला कि हम एक असिस्टेंस बनाएंगे कि ये फ्लड मैनेजमेंट हम कर सके। इसके अलावा हमने देखा था कि पिछले साल हिमाचल प्रदेश में बारिश के चलते काफ़ी ज़्यादा इशू हुआ था, तो बोला कि इसके लिए भी हमने एक सेपरेट फंड बनाया है कि हिमाचल प्रदेश का रिकंस्ट्रक्शन होना चाहिए और वहाँ के लोगों का रिहैबिलिटेशन होना चाहिए, क्योंकि कई सारे लोगों ने अपने घर खो दिए थे। ओके, uh, फिर नेक्स्ट आ जाता है for the tourism sector. Now tourism sector काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पैसा लाता है। तो सरकार ने बोला कि हम, अ, काशी विश्वनाथ जैसे टेम्पल कॉरिडोर बनाएंगे। इंडिया में हिंदू, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म जैसे कई सारे रिलीजन है, तो उसका हम यूज़ करेंगे फॉर टूरिज्म पर्पज़ के लिए। फॉर एग्जांपल राम मंदिर। फिर बोला कि नालंदा यूनिवर्सिटी को हम और ज़्यादा डेवलप करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दिस उड़ीसा में कई सारी सीनिक ब्यूटी है, कई सारे मंदिर है, मॉन्यूमेंट है, क्राफ्टमैन है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, नेचुरल लैंडस्केप्स है, तो इन सबको और अच्छे से इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा के उसको एक टूरिज्म हब बनाएंगे। ओके, नेक्स्ट है इनोवेशन रिसर्च एंड डेवलपमेंट। अब इनोवेशन रिसर्च एंड डेवलपमेंट में क्या बोला गया है कि हमें इंडिया में रिसर्च और प्रोटोटाइप डेवलपमेंट बढ़ाना है। प्रोटोटाइप डेवलपमेंट मतलब क्या होता है कि आप कोई भी टाइप का रिसर्च करते हो तो एक प्रोटोटाइप बनाया जाता है, तो वो टाइप का डेवलपमेंट यानी कि डेमो टाइप होता है। प्रोटोटाइप यानी कि एक डेमो जैसा हो गया, तो उसका डेवलपमेंट बढ़ाना है। प्राइवेट सेक्टर को और ज़्यादा इंक्लूड करना है, तो उसके लिए 1 लाख करोड़ का फंड बनाया गया है। इसके अलावा बोला कि स्पेस इकोनॉमी में हमें और ज़्यादा एक्सप्लोर करना है, तो उसके लिए 1000 करोड़ का फंड बनाया गया है सरकार ने। लास्ट है is the next generation reforms. Next generation reforms में क्या बोला है, बेसिक चीज किस पे फोकस आई गई है, दैट इज डिजिटाइजेशन पे, यानी कि डिजिटल इकोनॉमी पे ज्यादा फोकस किया गया है। लेकिन इसके अंदर बोला है कि जो भी रूरल और अर्बन लैंड है उनको पूरा ही डिजिटाइज कर देना है, यानी कि लैंड का पूरा डिजिटाइजेशन हो जाएगा, लैंड का पूरा मैपिंग डिजिटाइजेशन होना चाहिए, पूरा रजिस्ट्रेशन डिजिटाइजेशन होना चाहिए in both urban as well as rural area. तो ये चीज यहाँ पे बताई गई है। इसके अलावा सरकार ने, अ, नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म में ये भी बोला है कि जो क्लाइमेट चेंज है उसके लिए कैपिटल बनाना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और जो भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता है इंडिया में उसको ज़्यादा से ज़्यादा सिंप्लीफाई करना है। जितना सिंप्लीफाई होगा उतना ज़्यादा हमारे पास इन्वेस्टमेंट आएगा। ये स्कीम के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, जब डिजिटाइजेशन की बात आती है तो data की बात आती है और इश्यू उठता है data गवर्नेंस का। तो सरकार ने बोला कि हम data को कलेक्ट करेंगे, राइट, हम data को प्रोसेस करेंगे और उसको मैनेज करेंगे, एंड इस पूरे को data गवर्नेंस कहा गया है, right. So these were the highlights of our budget 2024 और 25। आने वाली वीडियोस में हम ऐसे कई सारी टॉपिक्स uh, को डिस्कस करेंगे with respect to economy. Till then, stay safe and study well. Thank you.